हेलो बच्चों, मैं शशि चंद्रा आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel study with Chandra Shashi पर। तो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ आप सभी अच्छे और स्वस्थ होंगे। तो बच्चों, आज हम जो आपका कक्षा चौथी का अध्याय दो है, लंबा और छोटा, इसको समझेंगे और इस अध्याय को करेंगे। जो आपकी चौथी कक्षा की हिंदी की जो गणित की किताब है, गणित का जादू, उसमें से ये पाठ यहाँ दिया गया है।
बच्चों, इससे पिछली वीडियो में हम इस पेज नंबर चौदह तक कर चुके थे और अब जो आज की वीडियो है इसमें हम पढ़ेंगे पेज नंबर पंद्रह से।
तुम कितने लंबे हो गए हो? क्या तुम्हें याद है कि कक्षा तीन में तुमने अपनी लंबाई नापी थी? क्या तुम्हें लगता है कि तुम लंबे हो गए हो? कितने लंबे? सेंटीमीटर में नापो। तो अब आप क्या करेंगे, कक्षा तीन में तो आप जो थे थोड़े से कम लंबे थे, अब आप बड़े हो गए हो तो लंबे भी हो गए हो। अब आप बड़ी क्लास में आ गए हो, तीसरी से चौथी में आ गए हो, ठीक है। तो अब आप क्या करेंगे, आप लंबे हो गए हैं तो अब आप क्या करेंगे, अपने आप को नापेंगे और यहाँ पर लिखेंगे कि आपकी लंबाई कितनी हो गई है। क्या तुम्हारे मित्र भी लंबे हो गए हैं? पता करो और नीचे दी गई तालिका को पूरा करो। मित्र का नाम, आपको यहाँ पर अपने दोस्त का नाम लिखना है। पिछले वर्ष की लंबाई लिखनी है, मतलब जब वो तीसरी कक्षा में था तो उसकी क्या लंबाई थी, और इस वर्ष की लंबाई लिखनी है, मतलब अब वो चौथी में आ गया है तो कितनी लंबाई उसकी है और पहले से कितने सेंटीमीटर बढ़ गए हैं। मतलब पहले जो लंबाई थी और अब जो लंबाई है, तीसरी कक्षा में जो लंबाई थी और चौथी कक्षा में जो लंबाई है, तो अब आप क्या करेंगे, इसको घटाएंगे और जो आएगा उसको आप यहाँ लिखेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन, झुम्पा ने एक बार विश्व के बहुत लंबे व्यक्ति की सूची को पढ़ा। उनमें से एक दो सौ बहत्तर सेंटीमीटर लंबा था। यह झुम्पा की लंबाई से दो गुना था। झुम्पा कितनी लंबी है? अब देखो यहाँ कह रहा है दो गुना, मतलब दो गुना लंबा था, तो कितना झुम्पा की लंबाई कितनी होगी, आधी होगी इससे। तो दो सौ बहत्तर को हम क्या करेंगे, दो से भाग कर देंगे, ठीक है। तो दो एकम दो, कितना आया नीचे सात, क्योंकि दो में से दो गया बचा जीरो, ठीक है। तो दो तिया छः, कितना आया एक, फिर उतारा हमने ऊपर से दो, तो दो छः बारह, मतलब एक सौ छत्तीस सेंटीमीटर लंबाई थी किसकी, झुम्पा की। कितनी, एक सौ छत्तीस सेंटीमीटर। अब देखो जब हम एक सौ छत्तीस में एक सौ छत्तीस जोड़ देंगे तो देखो क्या आएगा, छः और छः बारह, तीन और तीन छः और एक सात, एक और एक दो, आ गया ना दो सौ बहत्तर सेंटीमीटर, ठीक है। मतलब इसकी झुम्पा की कितनी लंबाई थी, आधी लंबाई थी, और इसकी कितनी थी, एक सौ छत्तीस की दो गुना, मतलब दुगनी, ठीक है। तो झुम्पा की लंबाई केवल इतनी थी और इसकी लंबाई कितनी थी, इसकी डबल, दुगनी, ठीक है। अब देखो क्या यह व्यक्ति बिना झुके तुम्हारी कक्षा के दरवाजे से गुजर सकता है? अगर यह सीधा खड़ा हो जाए तो क्या इसका सिर तुम्हारे घर की छत से टकराएगा? भाई बिल्कुल टकरा सकता है, ठीक है। और नहीं टकराएगा तो दरवाजे से तो टकरा ही जाएगा, ठीक है। परिवार में कौन है लंबा और कौन है छोटा? तुम्हारे परिवार में सबसे लंबा कौन है? तो आप अपने पापा जी की या आपके चाचा जी हों, ताऊ जी हों, दादाजी हों, मम्मी हों, कोई भी हो जिसकी लंबाई सबसे ज़्यादा है उसका आप यहाँ नाम लिखेंगे। तुम्हारे परिवार में जो सबसे छोटा होगा, ठीक है, उसका नाम आप यहाँ लिखेंगे और उन दोनों की लंबाई में कितना अंतर है वो आप यहाँ लिखेंगे, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं अब। अतः विद्यालय खेल प्रतियोगिता दौड़, यह लड़कियों की सौ मीटर की दौड़ है। अरुंधति समाप्ति रेखा के निकट है, मतलब जहाँ रेखा ख़त्म हो रही है दौड़ की वहाँ के पास में है। वह उससे लगभग छः मीटर दूर है। उसके पीछे रेहाना है, कोंकणा और उमा रेहाना से पीछे दौड़ रही हैं। चित्र को देखो, नीचे दिए गए प्रश्नों का उत्तर देने के लिए दूरियों में से चुनो। ये रही दूरियाँ, ठीक है, तीन मीटर, छः मीटर, दस मीटर, पंद्रह मीटर। अब देखो यहाँ पर कहा था कि अरुंधति, ये है अरुंधति, ठीक है, दूसरा कलर ले लेते हैं, ये है अरुंधति, ठीक है। ये जो है ये लास्ट लाइन है, मतलब दौड़ यहाँ पर ख़त्म होगी। इससे कितनी दूर है? छः मीटर दूर है। ये है रेहाना और ये है कोंकण, कोंकणा और कौन थी दूसरी बिटिया? ये है अरुंधति समाप्ति रेखा के निकट है, वह उसे रेहाना, उसके पीछे रेहाना, कोंकणा और उमा, मतलब कोंकणा, ये कोंकणा और उमा जो है ये रेहाना के पीछे हैं और रेहाना अरुंधति के पीछे है, ठीक है। अब क्या कहा गया है, रेहाना अरुंधति से कितनी दूर है? अब देखो अगर ये छः मीटर है तो अब आप ये देखो यहाँ से लेके यहाँ तक ये छः मीटर है, तो रेहाना अरुंधति से कितने मीटर दूर होगी? तीन मीटर दूर होगी बस, ठीक है ना, मतलब इसका आधा हो गया ना ये तीन मीटर, तो तीन मीटर दूर होगी क्योंकि ये इतनी ही दूरी बनती है लगभग। कोंकणा और उमा से रेहाना कितनी आगे है, मतलब ये देखो ये वाली लंबाई और ये वाली लंबाई लगभग बराबर लग रही है, तो छः मीटर हम यहाँ पर लिख देंगे। कोंकणा और उमा समाप्ति रेखा से कितनी दूर है? अब इसमें कहा गया है कि कोंकणा और उमा मतलब ये दोनों इस समाप्ति रेखा से कितनी दूर हैं, तो देखो छः मीटर तो ये है और छः मीटर ये है, तो छः और छः कितने हो गए बारह, और तीन ये कितने हो गए पंद्रह, तो यहाँ लिखेंगे हम पंद्रह मीटर, ठीक है। अगला देखो, क्या तुमने पंद्रह सौ मीटर या तीन हज़ार मीटर की दौड़ के बारे में सुना है? क्या तुम्हें याद है कि हज़ार मीटर एक किलोमीटर होता है और पाँच सौ मीटर आधा किलोमीटर होता है? अब देखो बच्चों, सबसे पहले एक चीज़ देखो यहाँ पर, ठीक है, कि एक किलोमीटर, एक किलोमीटर ठीक है, ये एक है। ठीक है, एक किलोमीटर बराबर कितने के होता है? एक हज़ार मीटर के बराबर होता है। समझ आई बात? मतलब जो किलोमीटर है वो बड़ा है किससे? मीटर से। मीटर छोटा होता है और किलोमीटर बड़ा होता है। तो जब जैसे कि आपने देखा होगा कि अगर हमारे पास सौ पैसे हैं, कितने पैसे हैं? सौ पैसे हैं, ठीक है, तब मिलकर के कितना बनता है? एक रुपया बनता है। इसी तरीके से हज़ार मीटर जब मिलते हैं तो एक किलोमीटर बन जाता है, ठीक है। तो हज़ार मीटर में कितने हो गए? एक किलोमीटर। अब देखो, क्या तुमने पंद्रह सौ मीटर या तीन हज़ार मीटर की दौड़ के बारे में सुना है? क्या तुम्हें याद है कि हज़ार मीटर बराबर एक किलोमीटर होता है और पाँच सौ मीटर आधा किलोमीटर? अब देखो, पाँच सौ और पाँच सौ जब हम जोड़ देंगे तो कितने हो जाएंगे? ये हो जाएंगे बच्चों हज़ार। कितने हो जाएंगे? हज़ार, यानी कि एक किलोमीटर, ठीक है। और आधा मीटर कितना हो गया? पाँच सौ मीटर, ठीक है। अब देखो, इसलिए तुम कह सकते हो कि पंद्रह सौ मीटर की दौड़ के लिए किलोमीटर दौड़ना पड़ेगा। कितना? एक दशमलव पाँच किलोमीटर, ठीक है। एक दशमलव पाँच किलोमीटर दौड़ना पड़ेगा, मतलब डेढ़ किलोमीटर, एक किलोमीटर और आधा मीटर, ठीक है। तीन हज़ार मीटर की दौड़ के लिए किलोमीटर दौड़ना पड़ेगा भाई कितना? जब एक हज़ार मीटर बराबर कितना है? एक किलोमीटर, ठीक है। तो अब बताओ तीन हज़ार के लिए क्या हो जाएगा? तीन हज़ार मीटर के लिए कितना हो जाएगा? तीन किलोमीटर हो जाएगा, है ना, तीन किलोमीटर हो जाएगा। जब एक हज़ार के लिए एक मी एक किलोमीटर है तो तीन हज़ार मीटर के लिए तीन किलोमीटर, ठीक है। आगे देखो, क्या तुमने मैराथन दौड़ के बारे में सुना है? क्या तुमने मैराथन दौड़ के बारे में सुना है जिसमें लोगों को लगभग चालीस किलोमीटर दौड़ना पड़ता है? चालीस किलोमीटर। लोग मैराथन दौड़ के लिए सड़क पर ही दौड़ते हैं क्योंकि स्टेडियम में दौड़ने का रास्ता चार सौ मीटर होता है। देखो, चार सौ मीटर छोटा रास्ता है और चालीस किलोमीटर काफ़ी बड़ा रास्ता है। स्टेडियम के दस चक्कर कितने किलोमीटर? तो हमने यह देखा स्टेडियम है चार सौ मीटर का, ठीक है। तो जब हम स्टेडियम के दस चक्कर लगाएंगे, मतलब इसके हम कितने चक्कर लगाएं? दस, ठीक है। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा? चार सौ को हमें दस से गुणा करना पड़ेगा क्योंकि हमको दस चक्कर लगाने हैं। तो ये कितने हो जाएंगे? जीरो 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 और दस चौक चालीस, ठीक है। ये हो गए, दो जीरो लगा दिए हमने, एक दो ये वाले और एक ये वाला, तीन जीरो लगा दिए और चार, चार हज़ार हो गई ये। तो मतलब चार हज़ार मतलब चार किलोमीटर, क्योंकि एक हज़ार बराबर हमने अभी सीखा था एक किलोमीटर, ठीक है, तो चार हज़ार बराबर कितने हो जाएंगे बताओ? चार किलोमीटर। ठीक है, चार किलोमीटर हो जाएंगे। ठीक, ये तो हो गए ये वाले के स्टेडियम के दस चक्कर चार किलोमीटर के बराबर हो जाएंगे। अगर हम स्टेडियम के दस चक्कर लगाएंगे तो हम कितनी दूरी तय कर लेंगे? चार किलोमीटर हमने अभी निकाला, चार किलोमीटर हो जाएंगे। इसलिए अगर तुम्हें मैराथन स्टेडियम में ही पूरी करनी हो तो स्टेडियम के कितने चक्कर लगाओगे? अब देखो यहाँ पर कितना है, ये चार सौ मीटर की दूरी है स्टेडियम की, और मैराथन की दूरी कितनी है हमारी? चालीस किलोमीटर है। तो हमने अभी निकाला था एक किलोमीटर बराबर कितना होता है बच्चों? एक हज़ार एक हज़ार मीटर। ठीक है, तो अब देखो चालीस किलोमीटर के लिए कितना हो जाएगा? चालीस किलोमीटर के लिए कितना हो जाएगा? हम यहाँ पर लिखेंगे चालीस और फिर हज़ार की तीन जीरो लगा देंगे, चालीस मीटर, चालीस हज़ार मीटर हो जाएगा चालीस किलोमीटर। ठीक है, तो हमें पता है कि चार सौ मीटर का स्टेडियम है हमारा, तो हम क्या करेंगे देखो चालीस हज़ार आया हमारा, चालीस हज़ार क्या आया? चालीस किलोमीटर को जब हम किलोमीटर को जब हम मीटर में बदलेंगे तो ये आ जाएगा चालीस हज़ार मीटर। ठीक है, और स्टेडियम का जो दौड़ने का रास्ता है वो हमारा कितना था? चार सौ। तो हम क्या करेंगे, इसको चार सौ से इस तरीके से भाग कर देंगे। देखो जीरो से जीरो कट जाएंगे, चार से करो, चार एकम चार और एक ये जीरो और एक ये जीरो, ये कट गई। ठीक है, देखो फिर से देखो, एक किलोमीटर बराबर कितना था? एक हज़ार मीटर। ठीक है, तो चालीस किलोमीटर कितना हो जाएगा? सीधी सी बात है, अगर पाँच किलोमीटर होगा तो कितना हो जाएगा? पाँच हज़ार मीटर। ठीक है, और चालीस किलोमीटर मतलब चालीस हज़ार मीटर। ठीक है, चालीस हज़ार मीटर हो जाएगा। फिर उसके बाद हमारा, हमारी दूरी कितनी है? चार सौ मीटर की दूरी है ना, ये रही चार सौ मीटर की दूरी है। हम क्या करेंगे, चार सौ से इसको भाग कर देंगे। या तो इस तरीके से रख के काटो, बटे में रख के काटो, और या फिर इस तरीके से काटो। ठीक है, चालीस हज़ार को अंदर रखो और चार सौ को रखो बाहर। ठीक है, तो चार सौ एकम चार सौ, ठीक है, चार सौ में से चार सौ गया, कितना बचा? कुछ नहीं बचा। ये वाली उतारेंगे ज़ीरो नीचे। ठीक है, चार सौ को ज़ीरो से गुणा करो, कितना आ जाएगा? ज़ीरो। ज़ीरो के नीचे ज़ीरो उतारी, क्या आया? ज़ीरो। फिर ये वाली ज़ीरो उतारेंगे, फिर इसके नीचे आ जाएगी ज़ीरो, तो ये आ जाएगा सौ। मतलब सौ चक्कर हमको लगाने पड़ेंगे स्टेडियम के। तो ये कितना हो जाएगा? चालीस किलोमीटर की दूरी हम तय कर लेंगे मैराथन के बराबर। ठीक है, इससे अगले पेज को बच्चों हम अगली वीडियो में करेंगे। आज के लिए इतना ही काफ़ी है, क्योंकि फिर वीडियो और ज़्यादा लंबा हो जाएगा और आज आप केवल इतनी ही प्रैक्टिस करेंगे।